दोस्तों, इनसान होना अपने आप में एक बहुत ही अनोखा और गहरा अनुभव है, जो कई अलग-अलग पहलूँ से मिलकर बना है। इन्ग अलग-अलग शरीरों से जुड़ा है। ये शरीर हैं। स्थूल शरीर, सूक्षम शरीर और कारण शरीर। हर एक शरीर हमारी अस्तित्व की एक अलग परत को दर्शाता है और हर एक का अपना अलग महत्व और उद्देश्य है। स्थूल शरीर जो सबसे आसानी से समझ में आता है हमारा भौतिक शरीर है इसके माध्यम से हम इस दुनिया का अनुभव करते हैं यह शरीर हमें भौतिक दुनिया से जोड़ता है और हमें दैनिक जीवन की गतिविधियों में सनलगन करता है सूक्ष्म शरीर जो मन बुध्धी और अहंकार से बना है हमारे विचारों भावनाओं और धारणाओं को नियंतरित करता है। यह शरीर हमें मानसिक और भावनात्मक अनुभवों से जोड़ता है, जिससे हम अपनी आंतरिक दुनिया को समझ सकते हैं। कारण शरीर, जो सबसे सूक्ष्म है और हमारी आत्मा का स्थान है, हमारे भावतिक और मानसिक सीमाओं से परे हैं। यह शरीर हमें आत्म साक्षातकार की यात्रा पर ले जाता है, और हमें हमारी सच्ची पहचान से जोड़ता है। इन तीन शरीरों को समझना बहुत जरूरी है, तब ही हम इनसान होने की पूरी क्षमता और आत्म साक्षातकार की यात्रा को समझ सकते हैं। यह द्रिश्टिकोन हमें खुद को सिर्फ भावतिक रूप में देखने की सीमा से आगे बहने और अपनी पूरी क्षमता को पहचानने में मदद करता है। इन तीन शरीरों के बीच के संबंध को समझ कर, हम चेतना की प्रकृती, कर्म और पुनरजन्म और मोक्ष के मार्क के बारे में गहरी समझ हासिल कर सकते हैं। यह ज्ञान हमें सभी चीजों के इंटरकनेक्टिडनेस को दिखाता है और हमें एक सचेत और सार्थक जीवन जीने की राह दिखाता है। यह द्रिष्टिकोन हमें हमारे भौतिक अस्तित्व को सुईकार करने और साथ ही हमारी आंतरिक दुनिया की गहराई को पहचानने में मदद करता है। भौतिक, मानसिक और आत्मिक अनुभवों को एक साथ जोडने की क्षमता प्रदान करती है। इस समग्र द्रिष्टिकोन के माध्यम से हम अपने जीवन को अधिक पूर्णता और संतोष के साथ जी सकते हैं। यह हमें हमारे अस्तित्व की गहराई को समझने और हमारे जीवन को अधिक अर्थपूर्ण बनाने की दिशा में प्रेरित करता है। यह द्रिष्टिकोन हमें हमारे भौतिक और आत्मिक अनुभवों के बीच संतुलन बनाने में मदद करता है। यह हमें हमारे जीवन के विभिन पहलूओं को एकी कृत करने और एक समग्र द्रिष्टिकोन अपनाने की प्रेरणा देता है। इस समग्र द्रिष्टिकोन के माध्यम से हम अपने जीवन को अधिक गहराई और अर्थ के साथ जी सकते हैं। यह हमें हमारे अस्तित्व की गहराई को समझने और हमारे जीवन को अधिक अर्थ पूर्ण बनाने की दिशा में प्रेरित करता है। यह द्रिष्टिकोन हमें हमारे भौतिक और आत्मिक अनुभवों के बीच संतुलन बनाने में मदद करता है। यह हमें हमारे जीवन के विभिन पहलूँओं को एकिकृत करने और एक समगर द्रिष्टिकोन अपनाने की प्रेरणा देता है और हमें एक सचेत और सार्थक जीवन जीने की राह दिखाता है हमें बाहर एक तै है स्थूल शरीर जिसे संस्कृत में स्थूल शरीर कहा जाता है हमारा भौतिक रूप है हमारे अस्तित्व का वो पहलू जिसे हम देख और छू सकते हैं यह हमारे जीवन का आधार है जो हमें इस भौतिक दुनिया में अनुभव करने और जीने की क्षमता प्रदान करता है यह पांच तत्वों प्रित्वी, जल, अगनी, वायू और आकाश से मिलकर बना है जो हमारे शरीर को स्थिर्ता और संतुलन प्रदान करते हैं और इस भौतिक दुनिया में हमारा साथ निभाता है हमें प्रकृती से जोडता है और हमें जीवन के विभिन पहलूओं का अनुभव कराता है हमारी इंद्रियां, देखना, सूंगना, स्वाद लेना, छूना और सुनना स्थूल शरीर को बाहरी दुनिया से जोडती हैं और हमारे अनुभवों को आकार देती हैं ये इंद्रियां हमें इस दुनिया की सुन्दर्ता और विविधता का अनुभव करने में मदद करती हैं और हमारे अनुभवों को आकार देती हैं हमें जीवन के हर पल का आनंद लेने का अफसर देती हैं स्थूल शरीर एक अध्भुत रचना है जो हमें विभिन गतिविधियों को करने की क्षमता प्रदान करता है अंगों, उतकों और प्रणालियों का एक जटिल नेटवर्ग जो जीवन को बनाए रखने के लिए एक साथ काम करते हैं यह नेटवर्ग हमारे शरीर को स्वस्थ और सक्रिय बनाए रखता है हमारे दिल की धड़कन से लेकर हमारे दिमाग की गतिविधियों तक हर एक क्रिया हमारे जीवन के लिए महत्वकून है स्थूल शरीर का हर एक पहलू प्रकृती के चमतकारों का प्रमाण है जो हमें जीवन की अध्भुत्ता का एहसास कराता है लेकिन इतनी जटिलता और शक्ति के बावजूद स्थूल शरीर स्थाई नहीं है यह समय के साथ बदलता है और अंततह समाप्थ हो जाता है यह जन्म, वृध्धी, उक्षय और अंततह मृत्यू के अध्यीन है यह जीवन का एक स्वाभाविक चक्र है जन्म और मृत्यू का यह चक्र, मानव अनुभव का एक अभिन अंग है जो हमें जीवन की अस्थिर्ता और परिवर्तन शीलता का एहसास कराता है जो हमें याद दिलाता है कि भौतिक संसार क्षण भंगुर है यह हमें सिखाता है कि हमें हर पल का आनंद लेना चाहिए हाला कि हम अपने भौतिक रूप के साथ खुद को जोडते है यह याद रखना जरूरी है कि स्थूल शरीर हमारे वास्तविक स्वा के यह का सिर्फ एक अस्थाई घर है यह याद रखना जरूरी है कि स्थूल शरीर हमारे वास्तविक स्वका सिर्फ एक अस्थाई घर है यह हमें आत्मा की अनंतता का एहसास कराता है स्थूल शरीर की प्रकृती को समझने से हम इसकी सीमाओं को समझ पाते हैं और साथ ही इसकी क्षमताओं की सराहना भी करते हैं यह हमें अपने शरीर के प्रती जागरूख और समवेदन शील बनाता है उचित पोशन, व्यायाम और आराम के माध्यम से अपने शारीरिक स्वास्थे की देखभाल करके हम अपने संपूर्ण स्वास्थे के लिए एक अच्छा वातावरण बनाते हैं यह हमें शारीरिक और मानसिक रूप से संतुलित और स्वस्थ बनाए रखता है हलांकि यह पहचानना भी उतना ही महत्वकून है कि वास्तविक संतुष्टी और मुक्ती भौतिक शरीर की सीमाओं से परे है यह हमें आत्मा की अनंतता और शान्ति का अनुभव कराता है और यह यह चूम बाबाते थे भौतिक शेत्र से परे सूक्ष्म शरीर है जिसे संस्कृत में सूक्ष्म शरीर कहा जाता है यह शरीर हमारे अस्तित्व का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है जो भौतिक शरीर से परे जाकर हमारे आंतरिक अनुभवों को समेटे हुए है यह शरीर जो आँखों से दिखाई नहीं देता मन, बुद्धी, अहंकार और प्राण से बना है यह सूक्ष्म शरीर हमारे जीवन के हर पहलू को प्रभावित करता है चाहे वहमानसिक हो, भावनात्मक हो या आध्यात्मिक प्राण वो जीवन उर्जा है, जो हमें जीवित रखती है यह उर्जा हमारे शरीर के हर हिस्से में प्रभावित होती है हमें शक्ती और जीवन प्रदान करती है सूक्ष्म शरीर हमारे विचारों, भावनाओं, इच्छाओं और सपनों का स्थान है जो हमारे दृष्टिकोन और क्रियाओं को प्रभावित करते हैं ये हमारे आंतरिक संसार का केंद्र है जहां हमारी सभी मानसिक और भावनात्मक गतिविधियां होती है मन, सूक्ष्म शरीर का एक शक्तिशाली अंग है लगातार गती में रहता है विचारों की एक धारा उत्पन करता है और हमारी इंद्रियों से जानकारी संसाधित करता है ये हमारे अनुभवों को आकार देने में महत्वकून भूमिका निभाता है बुद्धी हमारी तर्क और विवेक करने की क्षमता है जो हमें अपने आसपास की दुनिया का विशलेशन हो, व्याख्या और समझने में मदद करती है। यह हमें सही और गलत के बीच अंतर करने में सहायता करती है। अहंकार हमारे मै की भावना है, जो हमारी पहचान और दूसरों के साथ बाचीत को आकार देने में महत्वपूर्ण भूमी का निभाता है। यह हमें हमारे व्यक्तिगत और सामाजिक जीवन में मार्ग दर्शन करता है। प्राण सूक्ष्म शरीर में बहती है, हमारे भौतिक शरीर को उर्जित करती है और हमारी मानसिक और भावनात्मक स्थिति को प्रभावित करती है। यह उर्जा हमारे जीवन की गुनवत्ता को निर्धारित करती है। यह उर्जा नाडियों नामक मार्गों से भू कर बहती है जो सूख्ष्म शरीर के विभिन में हिस्सों को जोड़ती है और हमारे संपूर्ण स्वास्थे को प्रभावित करती है। नाडियां हमारे उर्जा प्रवाह को संतुलित रखने में मदद करती है। व्यक्तिगत विकास और आध्यात्मिक उन्नति के लिए सुक्ष्म शरीर की गतिशीलता को समझना बहुत महत्वपून है। यह समझ हमें अपने जीवन के हर पहलू में संतुलन और सामंजस से लाने में मदद करती है। अपने विचारों, भावनाओं और इच्छाओं के प्रती जागरूख होकर हम अपने जीवन पर बेहतर नियंतरन पा सकते हैं। यह जग की बागी आया है। जागरूपता हमें अपने जीवन के लक्ष्यों को प्राप्त करने में सहायता करती है। ध्यान, Mightfulness और आत्म निरीक्षन जैसे अभ्यास हमें मन को शान्त करने, भावनात्मक बुद्धीमत्ता विकसित करने और सूक्ष्म शरीर को शुद्ध करने में मदद करते हैं। ये अभ्यास हमें आंतरिक शांती और संतुलन प्रदान करते हैं। जैसे जैसे हम अपने सूक्ष्म शरीर को परिश्कृत करते हैं हम अधिक स्पष्टता, शान्ती और अपने वास्तविक स्वरूप के साथ गहरा संबंध हनुभव करते हैं यह प्रक्रिया हमें आत्म ज्यान और आंतरिक शान्ती की ओर ले जाती है हमारे अस्तित्व के मूल में कारण शरीर स्थित है, जिसे संस्कृत में कारण शरीर कहा जाता है हमारे अस्तित्व का यह सूक्ष्म और गहन आयाम आत्मा का स्थान है, जो भौतिक और मानसिक शेत्रों की सीमाओं से परे है कारण शरीर हमारे पिछले कर्मों का भंडार है इस जीवन और पिछले जन्मों से हमारे विचारों, कार्यों और अनुभवों के संचित संसकार कारण शरीर को अकसर एक पीज के रूप में वर्नित किया जाता है जिसमें हमारे पूरे अस्तित्व का खाका होता है जिस प्रकार एक बीज में एक विशाल व्रिक्ष की संभावना होती है उसी प्रकार कारण शरीर में हमारे आध्यात्मिक जागरण और मुक्ती की संभावना होती है यह कारण शरीर में हैं जहां हम अपनी वास्तविक प्रक्रती हमारे भीतर रहने वाली दिव्य चिंगारी से जुड़ते हैं। स्थूल और सूक्ष्म शरीरों के विप्रीत जो परिवर्तन और क्षय के अधीन हैं, कारण शरीर शाश्वत और अपरिवर्तन शील है। यह साक्षी चेतना है, मौन द्रश्टा है, जो मन के उतार चड़ाव और भौतिक शरीर के परिवर्तनों का अनुभव करता है। कारण शरीर से जुड़ना आध्यात्मिक साधना का अंतिम लक्षय है। गहन ध्यान, आत्म चिंतन और प्रेम, करुणा और ज्यान जैसे गुणों के विकास के माध्यम से, हम भ्रह्म के परदे को भेच सकते हैं और उस गहन शांती और आनंद तक पहुँच सकते हैं, जो हमारे भीतर है। कारण शरीर की यात्रा आत्मखोज की यात्रा है, जो हमें शुद्ध चेतना के रूप में हमारी वास्तविक प्रकृती के बोध की ओर ले जाती है, जो दिव्य स्रोत के साथ एक है। क्या आप अपने जीवन में निराश हैं? क्या आपको भए और चिंता सताती रहती हैं? क्या आप सच में खुद को जानना चाहते हैं? जुड़े अध्यात्म के सर्वश्रेष्ट कोर्स के साथ जिसमें आपकी सभी समस्याओं का समाधान हैं? कमेंट और डिस्क्रिप्शन में दिये गए वाट्साप नंबर पर मेसेज करके जॉइन करें।